नमस्कार स्वागत है आपका अंचल आचल मैं मैं हूँ आपके साथ श्वदाशर्मा और चलिए शुरुआत करेंगे बुलेटिन की भुपाल से बड़ी खबर के साथ जहां मुख्यमंत्री शुवरा सिंग चोहां ने कॉंग्रिस पर जम कर दिशाना साथा राहुल गांधी के अर्जिक हारिजोने पर कॉंग्रिस के सवालों पर निशाना साथा है पता नहीं कॉंग्रिस के नेताओं को क्या हो गया है वोट के फैसले पर सवाल खड़े कर रहे है राहुल गांधी ओवी सी वर्ग से माफी मांग लेते तो कुछ नहीं बिगटता सिमंद्री शवरासिंग जहान ने रंज तसा है नशाना साधा है राहुल गांधी को लेगा कांगरेस के मित्रों को पताने क्या हो गया है बड़ा आसान था OBC से माफी मांग ले तेरा हुल जी लेकिन कोर्ट के फैसले पर टिपडिया की जा रही है सवाल उठाए जा रहा है उंगलिया उठाए जा रही है यहां तक के मानी न्यायद हिस के बारे में भी उल्टा सीधा बोला जा रहा है अब आप एक तरफ कोर्ट में जाते हो दूसी तरफ कोर्ट के बारे में भी उट पटांग बोलते हो आखिर क्या हो गया क्या आप जो क्या तो वही सच है राहुल जी को अपनी गलती स्विकार करनी चाहिए OVC से माफी मांगनी चाहिए और कम से कम ये लोग तंत्र है कांग्रेस के नेताओं को न्याय पालिका का अपमान ने करना चाहिए पूरे देश का विश्वास और भरोसा है तो न्याय पालिका पर है तो न्याय पालिका पर अपमान नहीं करना चाहिए कहना है मुख्यमंद्री शिवरासिंग जोहान का चले बात करेंगे जश्पुर से खबर चहां चंगाई सभाकर के धर्मान्तरन का मामला सामने आया है धर्मान्तरन के शक में ग्रामीनों ने एक ग्रक्ति को घेरा चंगाई सभाकर एक परिवार को धर्मान्तरित करने की कोशिश का भिया रोप है चंगाई सभा करा रहे शक्स को कुनकुरी पुलिस ठाने लेकर पहुंची पूचताज के बाद कारवाई काशवासन दिया गया है जश्पुर से बड़ी खबर आपको बदा दे चंगाई सभा करके धर्मांतरन का एक मामला सामने आ है ग्रामीनों ने एक ग्रक्ति को घेरा धर्मांतरन के शक्त पर परिवार को धर्मांतरित करने की कोशश का भी आरोग जो है वो लगा है इसके बाद शक्स को कुनकुरी पुलिस ठाने लेकर पहुंची और पूचताज के बाद कारवाई काशवासन दिया गया है तो धर्मान्तरंट से जुड़ा हुआ ये पूरा मामला जश्पुर से सामने आए जहां शक हुआ ग्रामीनों को तो एक गंक्ती को घेरा क्या और इसके बाद जंगाई सभा की गई परिवार को धर्मान्तरित करने की कोशिश कभी आरोग जो है वो लगा है इसके बार शक्स को खुनकुरी ठाले पुलिस लेकर पहुंची पूचता अच के बाद जितें दुरह सोनी जादा जानकारी के लिए हमारे सायोगी हमारे साजुड़ का है पूरा मामला और इसके बाद अब क्या कुछ जानकारी पुलिस किस तरह से कारवाई करी बताना चाहूंगा कि जो जस्पूर जी लगे ग्राप जो प्राद लोदमा का है यहां पास बिती राथ को जो गाउंप इस पे फोलिस को सिक्या और पस दो कर तक साब को तो सफने हमने त्हानके सब्छ पाद यहां उसमें इक परिवार को त्हानक लेकर आए और उसको एक विंख्टि की खिलाफ मामला दर्ज कर लिए गया पूरा मामला दर्च किया गया है, शक हुआ जब ग्रामीनों को और इसके बाद परिवार को धर्मांदरित करनी की कोशिश का भी आरोबे, बहुत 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 शुक्रिया, तबाम चानकारी के लिए अचली रायपूर आपको सीधे ले चलते, जहां मुक्यमंत्री वुपेश पगेल विशेश पिछरी जन्जाती के वाओं को न्यूकती पत्रे वितरित करें क्या नाम है आपका कि यह नाम सामबती पहारिया है कहां रहने वाली सामबती इस राइट वली संना से अच्छा संना के रहने वाली एप बताओ सार मेरी आर्थी किस्तिती बहुत तमजोर थी तभी मैं बारवी पास की मेरे भार में ममी पापा लोग खेती किसानी मजदूर करके किसी से उधार लेके आज पढ़ाई लिखाई करुआ है आज मैं सास के नोक्री पाके बहुत खुस हूं ये मेरे ममी पापा का योगदान रहा जो अपने मेहनत पसीना से मेहनत पसीना से मुझे पढ़ाया लिखाया इसके लिए मैं अपने ममी पापा को भी धन्यवाद देती हूं आपने हमारे लिए हमारे समाज को समाज के विकास को सोचते हुए आपने अभी 142 पद सास के सहाईक सिख्षक के पद निकाले हैं इसमें हमें निक्ति पत्र दिया जा रहा है इसके लिए मैं आपको दिल से धन्यवाद देना चाहती हूं खुब बदाई देखिए सिख्षा ही एक मात्र माध्यम है जो आदमी की जीवन में परवर्तन लाता है और आपने विपरित परिशिती में पढ़ाई कि आपके माता पिता का असिरवाद रहा और सिख्षा ग्रहन आपने कि आज आप आप सिख्ष्यक बनी हैं तो आप से यह ही आग रहा है कि बच्चों को खुब मन लगा के पढ़ाएं ताकि वह आने वाले जो भविस हैं वह बच्चों का भी अच्छा हो और साथ ही समाज में भी संदेश जाना चाहिए कि इतने भी विसेश पीछली जन जाती है यह उनके लिए सासन बहुत सारी योजना बना के ब प्रचार प्रसार करें चांबाए खुब बढ़ाई लगतार शराब दुकान का विरोध हो रहा है तो रहवासी लाका यहाँ पर शराब दुकान खोली गई है जिस वज़े से लोगों को परिशानिया है और यही वज़े है कि महिलाई यहाँ पर एक अत्रित हो गई है और चक्का जाम करती नज़रा रही है तो ग्राम साई खेडा की यह तस्वीरे हैं जहां लगतार विरोध प्रदर्शन जो हो रहा है महिलाओं का यह आरोप है कि यहाँ से शराब दुकान जो हो जल से जल हटाई जाए क्योंकि बच्चे इस जगए से निकलते हैं स्कूल जाते हैं महिलाई निकलती हैं और कई न क कोई अपरी घटना ना हो इस वज़े से विरोध प्रदर्शन कर रहे हैं जक्का जाम कर रहे हैं और यह कह रहे हैं कि यहां से जल से जल शराब दुकान जो हो रटादी जाए तो बरेली सिल्वानी इमार की घटना जहां सड़कों पर महिलाएं एक साथ इकत्रत होकर बैठ गए तो राय सेन की तस्वीरे सामने आए देके महिलाएं जो है वो इकत्रत होकर आपर बैठ गए हैं इतर मुख्यमंद्री पूपेश बगेल भेट मुलकात कारिकरम के तहट अब तक सब्तर से अधिक विधान सभाव तक पहुँच चुके हैं और इसे लेकर सियासत भी हो रही है भाजपा, सीम के भेट मुलकात को हेट मुलकात तो बताती ही है वेपूर्वमंद्री राजेश मुडत ने सीम को चुनाती भी दे दी है उन्होंने ये का कि सीम एक उधारन बता दें जिसमें उन्होंने रायपूर शहर में 20 करोड के विकास कारियों का भूमे पूजन किया हो अगर सीम बता देंगे तो मैं राजनीती छोड़ दूँगा वहीं कॉंग्रेस के संचार प्रमुक सुशी लारन चुकला का ये भी कहना है कि भाजपा सरकार का लक्ष कमिशन खाना था जबकि हमारी सरकार आमजनत्ता को लाप पहुचाने के उद्देश से काम कर रही है इधर भाजपा के चत्तिसगर प्रिभारी ओम माथूर का बस्तर दौरा 3-4 बार तल चुका है अब इस पर सियासत चुरू हो गई इस मसले पर कॉंग्रेस ने तंज कसा है ये कहा है कि भाजपा को बस्तर में कोई संभाबना दिख नहीं रही इसलिए ओम माथूर का दौरा तल रहा है कॉंग्रेस के इस बयान बर भाजपा ने पलटवार किया और ये कहा कि कॉंग्रेस पहले अपने अंदर झांकर देख ले कॉंग्रेस के पास तो कोई नेता ही नहीं है इसलिए पार्टी टौर्च लेकर प्रवक्ताएं खोज रही है भाजपा के मताबिक व्यस्तता की वज़ज़ से वो माथुर के तय कारिक्रम में बदलाव किये गए भारती जनता पार्टी केडर बेस पार्टी है और इसके अंदर में प्रभारी, सह प्रभारी, संगठन मंत्री हमारे प्रदेश अद्यक, सारे नेता मिलकर जो है सतत दोरा करते हैं और बारोवासी दोरा चलता है हमारा हमारा क्यों चुनाओं के लिए नहीं है प्रदेश गड़ से भारती जनता पार्टी के एक किवे नेता को इस्टार परचारक के रूप में नहीं लिया गया है इधर पूर्व मुख्यमंत्री डॉक्टर रिबन सिंग भाजपा की बोतिस्तरी बैटक में शामल उने धमतरी पहुंचे यहां उन्होंने राज्य सरकार पर जमकर निशाना साथा उन्होंने कहा कि प्रदेश में निर्मान कारे पूरी तरह से ठप है वहीं घोशना पत्रे के वादे भी अब तक अधूरे हैं कॉंग्रेस प्रियंका गांधी को बुला कर बताने का प्रयास कर रही है कि वो अपने सारे वादे पूरे करते हैं कॉक्टर सिंग ने ये भी कहा कि धमतरी में विकास का रिठप है विकास अधूरा है, माप और सदन छोड़ कर भाग रहे हैं सरकार शराब बंदी, बोनस, किसानों और बेरुज़कारों से किया हुआ बादा पूरा नहीं कर सकी पूल गादी के याचिका खारी जोग तो होना ही था और याचिका में और इस याचिका में कोई बहुत ज़्यादा महत्पुली था तवाल धमतरी का है, अब दिल्ली की बात ना करें पूरे विकास काम धमतरी के ठप है, माप और सदन छोड़ के भाग रहा है विकास अधूरा है, पूरी तरीके से पूरे छत्रिगण में धमतरी सहीत, सारे निर्माण विकास काम पूरे तरीके से ठप पड़े हैं चुनाओ को मुद्धा धर्मांतरा नहीं है, यह समाजिक समरस्ता का और जिस प्रकार कांग्रिस के सरक्षान में इशाही मिस्नरी फल्पूर रही है और जिस पकार धर्मांतर यांधी आई है बस्तर से तरुग जाता है वो समाज के लिए नुपसान दैक है, देश के लिए नुपसान दैक है इधर राजनान गाउं जिले में महिलाओं द्वारा गोबर से पेंट का निर्मान किया जा रहा है शहर के लखोली में प्राकृतिक गोबर पेंट यूनिट के स्थापना राजनान गाउं नगर निकम द्वारा की गई वही यहां से बने पिंट का उप्योग शाच की भवनों, विद्याले, चात्रवास और कार्याले की भवनों के रंगरोगन में भी किया जाएगा प्राकरतिक गोबर पिंट निर्मान के लिए रास्टी शहरी आजीवी कामिशन बिहान की स्वा सायता समू के महिलाओं को जोड़ा गया है सिग्रामीन अर्थिव्यवस्था सुद्रण होगी, वही महिला समू आत्मनिर भर होगी और परियावरन सनरक्षन में भी सायता मिलेग इधर कांकेर जिने के बिहान से जोड़ी महिलाओं अपनी पांस सूत्री मांगो को लेकर अनेश्वत कालिन हर्ताल पर है महिलाएं कालेक्ट्रेट मार्क में पिछले 30 दिनों से बैठ कर सरकार के खलाफ नारे बाजी कर रही है तो वहीं गुरुबार को महिलाओं ने रैली निकाल कर शक्ती प्रदर्शन क्या दिधान सम्मू से जुड़ी महिलाओं ने भी बताया है कि इनकी प्रमुक मांगे ये हैं कि मांदे मे व्रद्धी नियुक्ति प्रमांट पत्र प्रदान करने प्रतिमा मांदे देने निमती करण और निवास से कारिस्थन आने जाने के लिए यात्रा भत्ता दिया जाए और इसके साथ अंजल आशल वेबसतना ही बाकी अपडेट्स के लिए आप देखते रहिए आइनेच 24-7 मस्का बाकी अंजल आप देखते रहिए